योगीराज में उत्तर प्रदेश क्राइम प्रदेश बनता जा रहा है। अपराधियों को ना तो यहाँ शासन का डर है, ना ही प्रशासन का, क्योंकि उत्तर प्रदेश में ये दोनों ही पूरी तरीके से निकम्मी साबित हो चुकी है। शाहजहांपुर में कल अदालत में जिस तरह से एक वकील को सरेआम गोली मारी गई, ये मामला राज्य में कानून व्यवस्था की लचर हालात का सबूत पेश कर रहा है। ये घटना बताती है कि राज्य में कितना कानून का राज है और कितना राम राज्य कायम है। अदालत परिसर में एक वकील को सरेआम गोलियों से भून देना, इस तरह की घटना ने सरकार के झूठे प्रचार का सच जनता के सामने ला करके रख दिया है। इस घटना के बाद से राज्य की कानून व्यवस्था पर एक बार फिर से कई सवाल खड़े किए जा रहे हैं। सरकार पर कई सवाल खड़े किए जा रहे हैं। शाहजहांपुर कोर्ट में वकील भूपेंद्र सिंह की हत्या कर दी गई। उसका शव कोर्ट के तीसरे मंजिले पर मिला। इसके साथ ही शव के पास एक देसी पिस्टल भी मिली है। इससे साफ है कि प्रदेश में अपराधियों को पुलिस प्रशासन का कोई डर नहीं है। वो किसी भी घटना को खुलेआम अंजाम दे डालते हैं। राज्य में कानून व्यवस्था को लेकर के अब समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव भी काफी हमलावर हो गए हैं। उन्होंने तो हाल ही में यहाँ तक कहा था कि बीजेपी सरकार का संपूर्ण प्रशासन अपराधियों के आगे नतमस्तक है। दुष्कर्म के लगातार आते मामले का जिक्र कर उन्होंने कहा था कि यूपी पूरी तरह जंगल राज में बदल गया है, जहाँ अपराधी बेलगाम है और बहन बेटियाँ हैवानियत की शिकार होती जा रही हैं। और अब इसको लेकर के अखिलेश यादव ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि शाहजहांपुर में कोर्ट में ही एक वकील की सरेआम हत्या ने एनकाउंटर सरकार के झूठे प्रचार का सच जनता के सामने ला करके रख दिया है। भाजपा सरकार में Uttar Pradesh is of doing crime में नंबर वन हो गया है। और अगर देखा जाए तो यही प्रदेश की वास्तविकता है जो योगी राज में देखने को मिली है। प्रदेश की वास्तविक हालात यही है जो योगी राज में दिन पे दिन बिगड़ती ही चली जा रही है। हाल ही में ऐसी कई घटनाएँ घटी है जो यूपी की खराब कानून व्यवस्था की सच्चाई बताती है। पंचायत चुनावों में भी सत्तारूढ़ पार्टी पर बल से अध्यक्ष बनाने के आरोप लगे थे। गोरखपुर में कारोबारी मनीष गुप्ता की बेरहमी से हत्या की गई। इसके अलावा अभी लखीमपुर खीरी में राज्य मंत्री के बेटे आशीष मिश्रा ने किसानों को गाड़ी से कुचल कर मार डाला। इसके अलावा पूरे दिन अपराधियों का तांडव प्रदेश में देखने को मिलता है। कहीं हत्याएँ होती है तो कहीं लड़कियों से बलात्कार किए जाते हैं। और अब इस तरह से कोर्ट परिसर में ही वकील की हत्या कर दी गई है। 2017 के चुनाव से पहले ही बीजेपी ने अखिलेश के गुंडा राज से निजात दिलवाना अपना मुख्य नारा बनाया था। सत्ता में आने के बाद योगी जी ने खुद को अपराध मुक्तिदाता के रूप में पेश किया था। मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठते ही उन्होंने अपराधियों को ठोक दो की अपील की। ये अपील केवल पुलिस अधिकारियों और पुलिस कर्मियों को उकसाने की नीयत से नहीं की गई थी, बल्कि आम नागरिकों को ये समझाने की खातिर की गई थी कि अपराधियों का मुकाबला कोर्ट कचहरियों से नहीं बल्कि सीधे-सीधे एनकाउंटर में मार गिरा करके भी हो सकता है। लेकिन यहाँ ठोक दो वाली नीति अपनाने वाले सरकार के राज में अपराधियों को नहीं बल्कि आम लोगों को ही ठोक दिया जा रहा है। यहाँ पुलिस नहीं बल्कि अपराधी ही ठोक दो वाली राजनीति अपना चुके हैं और यही फॉर्मूला वो आम लोगों पे अप्लाई कर रहे हैं। जिस तेजी से यूपी में अपराधों का ग्राफ बढ़ता जा रहा है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अपराध मुक्त प्रदेश के यूएसपी का ग्राफ अब उतनी ही तेजी से गिरता जा रहा है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो पहले ही अपने अध्ययन में ये बता चुका है कि योगी के सत्तासीन होने के बाद से यूपी अपराध के ज्यादातर मामलों में देश में टॉप पर है और लगातार यूपी में घटनाएं होती जा रही है। मर्डर, रेप, लोगों की लिंचिंग, ये सब प्रदेश में आम हो चुकी है। सरेआम किसी को भी ठोक दिया जाता है और यूपी पुलिस मूक दर्शक बनकर रह जाती है। घटना घटने के बाद योगी सरकार भी मौन हो जाते हैं। इस घटना पर अब बीएसपी की प्रतिक्रिया सामने आई है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने ट्वीट करके कहा है कि यूपी के जिला शाहजहांपुर के कोर्ट परिसर में वकील की आज दिन दहाड़े हुई हत्या अति दुखद व शर्मनाक है, जो यहाँ की भाजपा सरकार में कानून व्यवस्था की स्थिति और इस संबंध में सरकारी दावों की पोल खोलती है। अब अंततः यही सवाल उठता है कि यूपी में आखिर सुरक्षित कौन है? सरकार इस ओर समुचित ध्यान दे। लेकिन इन सब के बाद, इतनी घटनाएं घटने के बाद, लोगों के ट्वीट के बाद भी बीजेपी सरकार को ये सब प्रदेश में होता हुआ अपराध नहीं दिखाई पड़ता है। प्रधानमंत्री भी जब दौरे पे आते हैं तो योगी सरकार की तारीफों के पुल बांध करके जाते हैं, लेकिन सच्चाई बिल्कुल उलट है। ऐसे में अब सवाल ये उठता है कि क्या प्रदेश की जनता को अपराधों के इस राम राज्य से मुक्ति मिलेगी? Bureau report, the VPN TV.